हाय फ्रेंड्स, मैं प्रियंका आप सभी का मेरे चैनल swadist recipe में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे सभी नए वीडियो को देखने के लिए। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में संकष्टी चतुर्थी के बारे में जानेंगे, क्या है इसका महत्व और इस दिन भगवान गणपति जी को क्या प्रसाद चढ़ाया जाता है। और साथ ही ये भी जानेंगे कि चंद्रदेव को अर्घ्य देने का क्या महत्व है और संकष्टी चतुर्थी के व्रत विधि को भी जानेंगे। पहले हम जानते हैं संकष्टी चतुर्थी का क्या महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार संकष्टी चतुर्थी करने से संतान निरोगी, दीर्घायु और सुख समृद्धि से परिपूर्ण होती है और सौभाग्य में भी वृद्धि होती है। संकष्टी चतुर्थी के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान आदि क्रियाओं से निवृत्त होकर भगवान गणेश की पूजा करें और अपने व्रत करने का संकल्प लें। पूरे दिन निराहार और निर्जल व्रत करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्रदेव को औषधि का स्वामी माना जाता है, इसलिए इस दिन संतान के निरोगी और दीर्घायु होने के लिए चंद्रदेव को अर्घ दिया जाता है, उनकी पूजा की जाती है। आइए जानते हैं पूजा विधि क्या है। संकष्टी चतुर्थी के दिन शाम में सूर्यास्त के बाद फिर से नहाएं, साफ वस्त्र धारण करें और चंद्रोदय के बाद चंद्र भगवान की पूजा करें, उनको अर्घ दें। उसके बाद भगवान गणपति की पूजा करें, उनका कोई मूर्ति हो या फिर फोटो हो उसको स्थापित करें, एक चौकी पर कलश की स्थापना करें। फिर फूल, अक्षत और रोली, चंदन, ध्रुव, फल, लड्डू या फिर तिल और तिलकुट का प्रसाद भोग लगाएं, धूप दीप दिखाएं। संकष्टी चतुर्थी का कथा सुनें और फिर आरती करें और उसके बाद भगवान गणेश से अपने संतान के हर संकटों से रक्षा के लिए प्रार्थना करें और अपने सौभाग्यवती रहने के लिए भी प्रार्थना करें। इस दिन इस मंत्र का जाप करें। गजाननम भूत गणादि सेवितम कपित जम्बू फल चारु भक्षणम उमासुतम शोक विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम। इसके अलावा आप ओम गंग गणपतये नमः या ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः का भी जाप कर सकते हैं। इसे बहुत ही पुण्य फल प्राप्त होता है। भगवान गणेश को तिलकुट का भोग लगाने के लिए हम घर पे इस तरह से तिलकुट बनाएंगे। मैंने यहाँ पे लिया है हाफ के जी काला तिल, जिसे मैं अच्छे से साफ़ कर कर उसे बहुत ही अच्छे से भून लेने भून ली हूँ।
इससे तब तक भूनना होता है जब तक कि इसमें से एक चटकने की आवाज़ ना आने लगे और इसकी, इससे एक अच्छी अरोमा ना आने लगे। तो मैंने तिल को बहुत अच्छे से भून लिया है। जितना तिल लेने, लेंगे उतना ही हमें गुड़ लेना है। अब मैं एक पैन गरम करूँगी और उस पैन में मैं डाल दी हूँ एक छोटा चम्मच घी। घी अच्छे से मेल्ट होने के बाद उसमें गुड़ डाल देंगे और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे और हमें वन स्ट्रिंग का पाक तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गुड़ मेल्ट हो गया है अच्छे से, मैंने इसे कुक कर लिया है। अब इसे एक बाउल में डालेंगे या फिर उंगली पर रखेंगे। तो सावधानी से उंगली से देखें, जब हम उंगली पर रखेंगे तो ये देखिए ये इकट्ठा हो जा रहा है, बिल्कुल ही उंगली पर नहीं चिपक रहा है और इसका मतलब है कि ये पाक तैयार है। अगर आप बाउल में डालते हैं तो ये डालने पर फैलेगा नहीं, ये इकट्ठा हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि पाक तैयार हो गया है। तो पाक बिल्कुल तैयार है। ये देखिए वन स्ट्रिंग भी बन रहा है। इसमें डाल देंगे तिल, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तिल को बहुत ही फटाफट से इस प्रोसेस को करेंगे, मिक्स करेंगे। उसके बाद से हम इसका लड्डू भी बनाएंगे और, और इसका चिक्की भी बनाकर, तिलकुट भी बनाकर तैयार करेंगे। तो अच्छे से मिक्सर तैयार हो गया है। तो मैंने एक प्लास्टिक सीट लिया है, उस पर मैं थोड़ा सा घी लगा दी हूँ और उस मिक्सर से आधा मिक्सचर मैं इस पर डालूँगी तिलकुट के लिए और आधे से मैं लड्डू बनाकर तैयार करूँगी। तो ये देखिए, इसको मैं पहले हाथ से सेट कर देती हूँ, फिर उसके बाद से इसका तिलकुट बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये तिलकुट बनकर तैयार है। मैंने उसे पीसेस में काट लिया है, आप देख सकते हैं। ये लड्डू भी मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। तो यही भोग लगाते हैं संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश को। उम्मीद करती हूँ दोस्तों मेरी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।